नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम आज के इतिहास में। देश विदेश के इतिहास में 2 जून के दिन यानी आज के दिन बहुत सी घटनाएं घटी। विदा लिए महान व्यक्ति और जन्म लिए व्यक्ति से जुड़ी बहुत सी ऐसी बातें हैं जो हमें सीख दे जाती हैं। तो चलिए आइए जानते हैं आज हम उन्हीं महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे रानी एलिजाबेथ के बारे में। रानी एलिजाबेथ आज ही के दिन रानी बनाई गई थी।
2 जून वह दिन है जब क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय का राजतिलक किया गया। वह ब्रिटेन, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड सहित कॉमनवेल्थ देशों की रानी बनी। 6 फरवरी 1952 को पिता की मृत्यु के बाद एलिजाबेथ के रानी बनने की घोषणा की गई। राजतिलक के मौके पर कैंटबरी के आर्च बिशप जियोफ्री फिशर ने रानी को राजशाही के 4 चिन्ह, राजदंड, दया की छड़ी, एक नीलम और मणिक की अंगूठी और एक गोल राजचिन्ह दिया और उनके सर पर सेंट एडवर्ड का मुकुट रखा। क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय ब्रिटिश इतिहास में आज तक की सबसे अधिक समय तक राज करने वाली रानी है। इनका जन्म 21 अप्रैल 1926 को लंदन में हुआ था। 1947 में इनका विवाह फिलिप माउंटबैटन से हुआ और अपने पिता की मृत्यु के बाद उनकी जिम्मेदारियों के निर्वाह हेतु 1953 में एलिजाबेथ ग्रेट ब्रिटेन की रानी बन गई। 2012 में उनके शासन के 60 साल पूरे होने पर डायमंड जुबली का समारोह मनाया गया और आगे आने वाले समय में भी वहां की जनता रानी एलिजाबेथ को शासन करते हुए देखना चाह रही थी। ब्रिटिश इतिहास में 50 साल से अधिक शासन करने वाले आज तक के 5 राजा हुए हैं, लेकिन लगभग 63 साल से आज तक राज करने वाली वह पहली महिला रानी है। क्वीन एलिजाबेथ के 4 बच्चे, 8 पोते पोती हैं। एलिजाबेथ ने द्वितीय विश्व युद्ध के समय मात्र 14 साल की उम्र में पहली बार रेडियो पर भाषण दिया था, जिसमें जनता को संबोधित करते हुए विषम परिस्थितियों में धैर्य से काम करने की अपील की थी। साथ ही सब कुछ ठीक होने का आश्वासन देते हुए ईश्वर में विश्वास बनाए रखने को भी महारानी एलिजाबेथ ने कहा था। महारानी एलिजाबेथ के ताज में 2868 हीरे लगे हुए हैं, जिसको वह केवल कुछ खास अवसरों पर ही पहनती हैं। महारानी एलिजाबेथ ने 1945 में ड्राइविंग सीखी, लेकिन आज तक उनका ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है और ना ही कोई रजिस्टर्ड नंबर प्लेट उनकी कार पर लगी है।
क्वीन को हमेशा से ही जानवरों से बहुत प्यार रहा है, यहाँ तक कि वो अपने हनीमून पर एक पप्पी को साथ लेकर गई थी। इतना ही नहीं, महारानी ने अपने इस शौक के चलते अनेक समुद्री जानवर भी पाल रखे हैं, जिनको एक निश्चित समुद्री एरिया में रखा गया है, जहां जाकर रानी अक्सर उनके साथ वक्त बिताती है। वह हर साल लगभग 25 घोड़ों को ट्रेनिंग दिलाती हैं और उनके साथ हॉर्स रेस के लिए जाती हैं। 2013 में उनके घोड़े ने गोल्ड कप भी जीता था। रानी कभी भी पढ़ने के लिए स्कूल या कॉलेज नहीं गई। उनके पिता ने हमेशा अच्छे शिक्षकों द्वारा घर में ही उनकी शिक्षा को पूरी कराया। ब्रिटिश इतिहास में सबसे अधिक विदेशी दौरे करने वाली रानी बिना पासपोर्ट के यात्रा करती हैं, जो उनके लिए कानूनी रूप से वैध है, क्योंकि ग्रेट ब्रिटेन के पासपोर्ट का कवर पेज उनके प्रभुत्व को दर्शाता है, जिसके कारण उनको पासपोर्ट की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन शाही परिवार के और सभी सदस्य बिना पासपोर्ट की यात्रा नहीं कर सकते। ग्रेट ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ हर मंगलवार की शाम को प्रधानमंत्री के साथ मीटिंग करती हैं। यह सिलसिला उनके पिताजी के कार्यकाल में आरंभ हो गया था, जब वह राजकुमारी थी और देश से जुड़े सभी मसलों में वे अपने सुझाव प्रस्तुत करती थी।
तो ये थी एलिजाबेथ द्वितीय। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं भारत के 29वें राज्य तेलंगाना के बारे में, जिसे आज ही के दिन अलग राज्य का दर्जा मिला। तो चलिए जानते हैं इस राज्य के बारे में कुछ बातें।
भारत का 29वां राज्य है तेलंगाना। तेलंगाना पहले आंध्र प्रदेश का हिस्सा था, जिसे आज ही के दिन यानी 2 जून 2014 को भारत का 29वां राज्य घोषित किया गया। हालांकि तेलंगाना को एक अलग राज्य बनाने के लिए लोगों को काफी लंबा संघर्ष करना पड़ा। ऐसा इसलिए क्योंकि ज्यादातर लोगों को लगता है कि तेलंगाना को बनाने की मांग साल 2009 में चंद्रशेखर राव के अनशन के बाद उठी थी, लेकिन ऐसा नहीं है। तेलंगाना की मांग आज़ादी के पहले से उठ रही है, लेकिन उस समय ये आवाज़ शायद देश में चल रही दूसरी गतिविधियों में दब गई थी। पहले तेलंगाना राज्य आंध्र प्रदेश का ही हिस्सा था। भारत को आज़ादी मिलने से पहले तेलंगाना हैदराबाद का हिस्सा था और इस पर निजाम का शासन था।
उस समय इसमें वारंगल और मेदकवास भी शामिल था, लेकिन सन 1948 में इसे भारत में शामिल किया गया था। तेलंगाना को राज्य बनाने के लिए सन 1969 के समय से शुरुआत की गई। जैसे साल बीतते गए उसके साथ ही तेलंगाना को राज्य बनाने की मांग जोर पकड़ती रही। तेलंगाना को राज्य बनाने के लिए 1969, 1972 और 2009 में भी बड़े आंदोलन किए गए। इस तरह से आंदोलन करने की वजह से ही तेलंगाना को राज्य बनाने में सहायता मिली। तेलंगाना को राज्य बनाने की घोषणा भारत सरकार ने 9 दिसंबर 2009 को आधिकारिक रूप से कर दी थी, लेकिन इसके विरोध में रायलसीमा के कुछ आमदार और खासदार ने अपने पदों से इस्तीफा दे दिया था। सरकार की इस घोषणा को सुनने के बाद तेलंगाना के प्रदेश में भी कई जगहों पर हिंसा हुई, लेकिन इस बढ़ती हुई हिंसा को ध्यान में रखते हुए दिसंबर 2009 में भारत सरकार ने इस मुद्दे को आगे बढ़ाने की कोशिश नहीं की और उसे वहीं पर रहने दिया। मगर तेलंगाना राज्य को लेकर तेलंगाना के अन्य प्रदेशों में आंदोलन लगातार चलते रहे, जो रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। लेकिन जब 30 जुलाई 2013 को कांग्रेस सरकार ने तेलंगाना राज्य बनाने की घोषणा की तो यह आंदोलन और भी उग्र होता गया। इस तरह की घोषणा करने के बाद अगले 10 सालों तक हैदराबाद को तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की राजधानी बनाने का फैसला लिया गया। सरकार के इस फैसले को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 3 अक्टूबर 2013 को मंजूरी दी। तेलंगाना राज्य विधेयक को भारत सरकार की 5 दिसंबर 2013 को मंजूरी मिलने के बाद उस विधेयक को पास करने के लिए संसद में रखा गया। 18 फरवरी 2014 को 15वीं लोकसभा ने इस विधेयक को मंजूरी दे दी और राज्यसभा ने भी 20 फरवरी 2014 को इस विधेयक को हरी झंडी दे दी। भारत के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने भी 1 मार्च 2014 को तेलंगाना राज्य को लेकर मंजूरी दे दी थी और इस फैसले को लेकर उसी दिन राजपत्र अधिसूचना भी निकाली गई। 4 मार्च 2014 को भारत सरकार ने घोषित किया था कि तेलंगाना राज्य की निर्मित की जाएगी और 2 जून 2014 को तेलंगाना राज्य का निर्माण किया गया।
तो ये था तेलंगाना राज्य का इतिहास। अब आगे बढ़ते हुए हम बात करेंगे आज के दिन जन्मे शख्सियत के बारे में। आज के दिन 1980 में देश की पहली महिला तीरंदाज डोला बनर्जी का जन्म हुआ। तो चलिए जानते हैं तीरंदाज डोला बनर्जी के बारे में कुछ खास बातें।
डोला बनर्जी देश की प्रथम महिला तीरंदाज खिलाड़ी हैं जिन्होंने ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया था। उन्होंने 18वां golden arrow grand prix tournament जीता। डोला को 2005 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। डोला बनर्जी का जन्म 2 जून 1980 को बारानगर में हुआ था। उनके माता पिता अशोक बनर्जी और कल्पना बनर्जी हैं। उनके छोटे भाई राहुल बनर्जी भी एक आर्चर हैं और वह मशहूर गायक शान और सागरिका की चचेरी बहन है। उन्होंने Baranagar Rajkumari memorial girls high school से अपनी पढ़ाई की और 9 वर्ष की उम्र में वह बारानगर तीरंदाजी क्लब में शामिल हो गईं। वह भारत की पहली महिला खिलाड़ी हैं जिन्हें तीरंदाजी में राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति पाने वाली पहली महिला का श्रेय जाता है। भारत में तीरंदाजी को मुख्य रूप से पुरुषों का खेल समझा जाता है, लेकिन डोला बनर्जी ने इस खेल में न सिर्फ भाग लिया बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सफलता भी अर्जित की। डोला बनर्जी ने तीर से निशानेबाजी की शिक्षा टाटा आर्चरी अकादमी जमशेदपुर से प्राप्त की। उन्होंने तीरंदाजी के क्षेत्र में राष्ट्रीय स्तर पर एकमात्र सफल खिलाड़ी होने का नाम कमाया है। न्यूयॉर्क में हुई 42वीं विश्व आउटडोर टारगेट आर्चरी चैंपियनशिप में अपने कुशल प्रयास से वह सफल रही और भारत की पहली तीरंदाज महिला बन गई। वहीं ओलंपिक खेलों में भाग लेने के लिए उन्होंने क्वालिफाई कर लिया। उनकी उपलब्धियों को देखते हुए भारत सरकार ने उन्हें 2005 में अर्जुन पुरस्कार देकर सम्मानित किया। 2005 में टर्की में आयोजित हुए 18वें golden arrow grand prix tournament को जीतकर डोला ने इतिहास रच दिया। वहां उन्होंने यूक्रेनिया की तीसरी सीड खिलाड़ी को हरा दिया था। 2006 में कोलंबो में हुए सैफ खेलों में डोला बनर्जी ने अपनी प्रतिद्वंदी रीना कुमारी को हराकर महिला तीरंदाजी का स्वर्ण पदक जीत लिया। डोला बनर्जी भारत की ऐसी महिला तीरंदाज हैं जिन्होंने ओलंपिक में भाग लेने के लिए क्वालिफाई किया था। 2005 में उन्हें अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया।
तो ये थी भारत की पहली तीरंदाज डोला बनर्जी के बारे में आपने अभी जाना। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के दिन दुनिया को अलविदा कहने वाले लोगों के बारे में, जिनमें हम आज बात करेंगे अभिनेता राज कपूर के बारे में, जिनका आज ही के दिन 1988 में निधन हुआ था। तो चलिए जानते हैं राज कपूर के बारे में।
नीली आंखों में तैरते कई सपनों को फिल्मों के माध्यम से पेश करने वाले राज कपूर उस दौर में सामाजिक विषमताओं को मनोरंजन के ताने बाने के साथ पर्दे पर उकेरने की हिम्मत रखते थे, जब हिंदी फिल्म उद्योग अपनी जड़ें मजबूत कर रहा था। आज़ादी के बाद देश को प्रगति की राह में अग्रसर करने के लिए नेहरू की समाजवादी अवधारणा को ध्यान में रखते हुए राज कपूर ने सामाजिक संदेशों के साथ मनोरंजक फिल्में बनाई। समस्या चाहे बेरोजगारी की हो या सर्कस के कलाकारों की या फिर विधवा विवाह की, राज कपूर ने मनोरंजन के ताने बाने में लपेटकर उन्हें बड़ी ही खूबसूरती से पर्दे पर पेश किया। प्रख्यात अभिनेता पृथ्वीराज कपूर के घर पैदा हुए और सिनेमा हॉल में पले बढ़े राज कपूर को बचपन से ही फिल्मों से लगाव था। राज कपूर का जन्म 14 दिसंबर 1924 को पेशावर में हुआ था। उनका बचपन का नाम रणबीर राज कपूर था। अपने पिता के साथ वह 1929 में मुंबई आए और उनके ही नक्शे कदम पर चलते हुए हिंदी सिनेमा जगत में अपने आप को महान बनाया। 1935 में उन्होंने पहली बार फिल्म इंकलाब में काम किया। तब वह महज 11 साल के थे। उनकी पहली अभिनेता रूपी फिल्म थी नीलकमल। केदार शर्मा ने राज के अंदर छिपी प्रतिभा को पहचाना और 1947 में मधुबाला के साथ फिल्म नीलकमल में बतौर हीरो लिया। अपने वक्त के सबसे कम उम्र के निर्देशक राज कपूर ने आर के फिल्म की स्थापना 1948 में की और पहली फिल्म आग का निर्देशन किया। 1948 से 1988 के बीच बतौर हीरो राज कपूर ने आर के फिल्म के बैनर तले कई फिल्में बनाई, जिनमें नरगिस के साथ उनकी जोड़ी पर्दे की सफलतम जोड़ियों में से एक थी। राज कपूर की सबसे महत्वाकांक्षी फिल्म 1970 में मेरा नाम जोकर थी, जिसे बनाने की योजना 1955 में श्री 420 के निर्माण के दौरान से ही उनके दिमाग में थी, लेकिन यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर औंधे मुंह जा गिरी। इसके बावजूद उनका फिल्मों के प्रति जुनून खत्म नहीं हुआ। माना जाता है कि दर्शक इस फिल्म को समझ नहीं सके। यह फिल्म हिंदी सिनेमा की सबसे गंभीर फिल्मों में से एक मानी जाती है। राज कपूर इस फिल्म के बाद टूट से गए थे। कर्ज का बोझ और सपने टूटने का दर्द ने राज कपूर को झकझोर कर रख दिया। लेकिन मेरा नाम जोकर की असफलता से राज कपूर को उभारा उनकी फिल्म बॉबी ने, जिसमें किशोर वय की प्रेम कथा का खूबसूरती से बुना गया ताना बाना था।
अभिनय की दुनिया से अलग होकर राज कपूर ने बॉबी, सत्यम शिवम सुंदरम, प्रेम रोग, राम तेरी गंगा मैली जैसी खूबसूरत फिल्मों का निर्माण किया। राज कपूर पर फिल्माए गए लगभग सभी गाने मुकेश की आवाज में होते थे। मुकेश ने राज कपूर के लिए श्री 420, चोरी चोरी, मेरा नाम जोकर, दिल ही तो है जैसी फिल्मों में गाने गाए। जब मुकेश की मृत्यु हुई तो खुद राज कपूर ने कहा कि मैंने अपनी आवाज खो दी। एक समय माना जाता है कि राज कपूर और नरगिस का अफेयर था। दोनों ने एक साथ 16 फिल्मों में काम किया और हर फिल्म में उनकी आपस में जोड़ी बहुत ही बेहतरीन लगती थी। दोनों ने साथ साथ प्यार, जान पहचान, आवारा, अनहोनी, बेवफा, पापी, श्री 420, जागते रहो जैसी फिल्मों में साथ काम किया। हालांकि दोनों का रिश्ता 16 फिल्मों तक ही कायम रहा। राज कपूर की फिल्में भारत के साथ साथ विश्व के कोने कोने में अपने जलवे बिखेर चुकी हैं। रूस के लोग हमेशा से भारतीय फिल्मों के प्रशंसक रहे हैं और राज कपूर अब भी यहाँ के सबसे पसंदीदा कलाकारों में शामिल हैं। 2012 में प्रतिष्ठित टाइम्स पत्रिका ने वर्ष 1923 के बाद बनी 100 सर्वश्रेष्ठ फिल्मों की सूची में 20 नई फिल्मों को शामिल किया। इस सूची में वर्ष 1951 में प्रदर्शित राज कपूर अभिनीत फिल्म आवारा को भी शामिल किया गया था। राज कपूर ने कृष्णा कपूर से शादी की थी। राज कपूर के 5 बच्चे हुए: रणधीर कपूर, रितु नंदा, ऋषि कपूर, रीमा और राजीव कपूर। आज उनके बच्चे और नाती पोते हिंदी सिनेमा की शान बने हुए हैं। पहले करिश्मा कपूर, फिर करीना कपूर और अब रणबीर कपूर राज कपूर की विरासत को सफलतापूर्वक आगे बढ़ा रहे हैं। राम तेरी गंगा मैली के बाद वह हिना पर काम कर रहे थे। वह नियति को मंजूर नहीं था और दादा साहब फाल्के सहित विभिन्न पुरस्कारों से सम्मानित इस महान फिल्मकार का 2 जून 1988 को निधन हो गया।
तो ये आज आपने जाना आज के इतिहास में दर्ज कुछ ऐसी रोचक बातों के बारे में। ऐसे ही हर रोज के इतिहास के बारे में हम आपको बताते रहेंगे। तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए prime tv.